जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और आज का वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ प्लेलिस्ट के बारे में बताने वाले हैं। आप कैसे मोबाइल से अपने वीडियोस का एक प्लेलिस्ट बना सकते हैं। प्लेलिस्ट में क्या होता है, आपके वीडियोस का कलेक्शन एक जगह पर होता है। कोई भी नाम से आप बना सकते हैं और फाइल्स का नाम मतलब उसको इंक्लूड कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि व्यूअर्स आपके प्लेलिस्ट में जाके जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपके व्यूअर्स को एक ही जगह पे मिल जाता है। इससे फ़ायदा क्या होता है कि आपके व्यूअर्स आपको आपसे ज़्यादा इंटरेक्ट होते हैं और आपके वीडियोस को लाइक भी करते हैं, वो पसंद भी करते हैं, क्योंकि एक जगह उनको सारी चीज़ें आसानी से मिल जाते हैं। इससे होता क्या है कि आपके व्यूज़ बढ़ते हैं, वॉच टाइम बढ़ते हैं और साथ ही साथ आपके सब्सक्राइबर भी इंक्रीज़ होते हैं। तो गाइज़ मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में आप कैसे मोबाइल से ये चीज़ें कर सकते हैं। तो वीडियो पे बने रहिएगा और उससे पहले यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस सब्सक्राइब बेल को ज़रूर दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब बटन को और बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। तो guys without wasting any time चलिए आपको मैं अपने मोबाइल स्क्रीन में ले चलता हूं और एक एक स्टेप्स आपको बताता हूं कि कैसे आप इस चीज़ को अपने मोबाइल से कर सकते हैं। तो गाइज़ ये देखिए मेरा मोबाइल के स्क्रीन में आपको ले आते हैं। तो सबसे पहले तो सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र पे चले जाइए। क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद आप थ्री डॉट्स पे जाके डेस्कटॉप साइट में पहले चले आइए। डेस्कटॉप साइट में आके आप सर्च में लिखिए यूट्यूब डॉट कॉम या सिंपली यूट्यूब का आइकॉन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप सिंपली यूट्यूब का पेज में जा सकते हैं। फिर आपको देखिए राइट कॉर्नर में मैं एरो से दिखा रहा हूँ आपको, जूम करके देखिए राइट कॉर्नर में आपके चैनल का आइकॉन है, उसमें जाइए। उसमें जाने के बाद योर चैनल में आप चले जाइए। योर चैनल में जाने के बाद ये देखिए इस तरह का आपका पेज खुल गया, यूट्यूब का पेज जो आपका चैनल है। फिर कस्टमाइज चैनल में चल जाइए। कस्टमाइज चैनल में जाने के बाद आपका चैनल कस्टमाइजेशन का पेज आ गया, देख सकते हैं आप स्क्रीन में, ठीक है। मैं इसी चीज़ को आपको जूम करके दिखाता हूँ। लेफ्ट साइड में आप देखिएगा, लेफ्ट साइड में ये जो थ्री लाइन्स है, ठीक है, एरो से मैं दिखा रहा हूँ, इस थ्री लाइन्स में प्लेलिस्ट इसी को बोलते हैं, इसमें चले जाइए। तो देख सकते हैं आप मेरे चैनल में ये सारे प्लेलिस्ट बना हुआ है तो वो नज़र आ रहा, यदि नहीं है तो आप न्यू प्लेलिस्ट जो है उसमें चले जाइए। न्यू प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपका दो चीज़ आएगा, ऐड टाइटल आएगा। तो ऐड टाइटल में आप कोई भी नाम दीजिए, जो भी आपका इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जैसे मेरे, हम चाहते हैं कि मेरा वीडियोस नए यूट्यूबर्स के लिए फ़ायदा हो, वो देखे, ठीक है। तो मैं वो नाम यहाँ टाइटल लिख रहा हूँ फॉर न्यू यूट्यूबर्स, ठीक है। और गाइज ये स्मॉल लेटर्स, एक सेकंड, इसको मैं कैपिटल लेटर्स में कर देता हूँ ताकि अच्छा लगे। तो चलिए मैं इसको कैपिटल लेटर्स में लिख देता हूँ फॉर न्यू यूट्यूबर्स। ये मेरा टाइटल है, ठीक है। ये ये मतलब प्लेलिस्ट का नाम हो गया, ठीक है। उसके बाद आप क्रिएट जो देख रहे हैं यहाँ नीचे में, उसी का क्रिएट में दबा दीजिए, तो ये आपका प्लेलिस्ट क्रिएट हो गया। तो गाइज ये देख सकते हैं आप, इसमें अभी वीडियो नहीं है, आपका प्लेलिस्ट बन गया, जीरो वीडियोस है। अब वीडियोस इसमें डालना है आपको, उसके लिए स्टेप्स देखिए। ये जो कंटेंट है, चैनल कंटेंट, उसमें आप चले जाइए। उसमें जाने के बाद आपका जितने भी वीडियोस है, ठीक है, आपके चैनल में जो भी अपलोड किए हैं आप, वो सारे चीज़ें नज़र आने लगेंगी। तो आपको करना क्या है, जो भी वीडियोस आप उस प्लेलिस्ट में डालना चाहते हैं उसमें देखिए वो जो बॉक्स दिख रहा है उसमें एक एक करके सेलेक्ट करते जाइए। तो चलिए मैं चार से पाँच वीडियोस ले लेता हूँ जो उस प्लेलिस्ट में रखना चाहता हूँ। तो चलिए मैं एक एक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ये जो ब्लैक ब्लैक का टिक हो रहा वो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो वो चीज़ें उस प्लेलिस्ट में आएगा। उसके बाद ये सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद आपको क्या करना है, ऐड टू प्लेलिस्ट दिखा, उसमें जाके जो हम प्लेलिस्ट क्रिएट किए, देखिए फॉर न्यू यूट्यूबर्स आने लगा, उस बॉक्स में टिक कर देंगे। देखिए उस बॉक्स में टिक कर दिए, उसके बाद आप सिंपली इसको सेव कर दीजिए, तो आपका वो सारे वीडियोस उसमें चला गया। तो गाइज़ ये था आप कैसे प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं, उसमें आप अपने वीडियोस डाल सकते हैं, ये सारा प्रोसेस था। अब आपको हम दिखाते हैं कि किस तरह से नज़र आता है अपने चैनल्स, मतलब व्यूअर्स जब आपका चैनल्स खोलते हैं तब ये चीज़ें कैसे नज़र आता है, एक जगह पे इकट्ठा रहता है, वो चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए फिर से मैं आपको मोबाइल स्क्रीन दिखा रहा हूँ, अपना चैनल खोल के ये चीज़ें कहाँ पे आपको मिलेगा। तो चलिए मैं अपने चैनल का नाम सर्च करता हूँ यूट्यूब में, जो कि मेरा नाम है, आप देख सकते हैं Ashish Modak, ऐसे सर्च किए तो आ, मेरा चैनल का पेज खुल गया। इसमें हम जाते हैं, क्लिक करते हैं तो ये देखिए प्लेलिस्ट का जो सेक्शन है उसमें क्लिक करते हैं तो देखिए ये प्लेलिस्ट आने लगा। जैसे फॉर न्यू यूट्यूबर्स में आप देखिए पाँच वीडियोज़ है। तो इससे क्या होता है, व्यूअर्स को ज़्यादा आसानी होती है, इससे आपके व्यूज़ वॉच टाइम दोनों बढ़ते हैं। तो दोस्तों यही थे आज के वीडियो, और जिससे आपको नॉलेजेबल हुआ कि किस तरह से प्लेलिस्ट हम क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइज़ इस तरह का वीडियोज़ मैं इस चैनल पर लाता हूँ। आप प्लीज़ यदि न्यू है मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.